Khamba Mharo Rajasthan पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं। लास्ट एक दो दिन से हेल्थ इश्यूज की वजह से मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर पाई, लेकिन आप सबके मैंने कमेंट्स पढ़े हैं और आप सबको रिप्लाई भी किया था। तो उन्हीं में से एक लर्नर की ये रिकमेंडेशन थी कि मैम रोडवेज के अंदर जो जेएलओ जूनियर लीगल ऑफिसर उस पोस्ट के बारे में बताएं कितने पद उसमें आ सकते हैं। तो उसको लेकर एक न्यूज़ है। रोडवेज के अंदर देखें पिछले छः सालों से भर्ती नहीं हुई है, तो रोडवेज डिपार्टमेंट की अगर हम माने तो करीब करीब पाँच हज़ार सात सौ चालीस पद खाली हैं। तो डिटेल देख लेते हैं। तो देखिए राजस्थान रोडवेज में चल क्या रहा है एक्चुअली अगर हम जाने, बसों की संख्या घटती जा रही है और बसों को चलाने वाले स्टाफ की घंटे संख्या जो है वो भी परस्पर लगातार कम होती चली जा रही है। ठीक है, तो हजारों पद खाली हैं, उसका कारण क्या है? अगर हम देखा जाए तो करीब करीब पाँच हजार युवाओं को रोडवेज के अंदर रोजगार दिया जा सकता है, क्योंकि पिछले छह साल में करीब करीब छह हजार कर्मचारी जो हैं वो रिटायर हो चुके हैं, तो उनके पद खाली हैं, लेकिन उनकी जगह पे अभी तक भर्ती नहीं हुई है। अभी तक रोडवेज में कुल बीस हजार कर्मचारी काम कर रहे थे, जहां अभी वर्तमान की अगर हम बात करें तो सिर्फ और सिर्फ चौदह हजार कर्मचारी रह गए हैं। तो रोडवेज की जो अंतिम भर्ती आई थी वो वर्ष दो हज़ार तेरह के अंदर आई थी, उसके बाद से काफी सारे पद जो है खाली पड़े हैं, वो भी अभी अभी हम देखेंगे कि कौन कौन से पद खाली हैं। रोडवेज विभाग के मुताबिक जो है वर्तमान में पांच हज़ार सात सौ चालीस पद जो है वो रिक्त चल रहे हैं और रोडवेज प्रशासन इनमें से चार हज़ार नौ सौ साठ पदों पर भर्ती करना चाह रहा है, यानी कि करीब करीब पांच हज़ार। पिछले तीन साल से रोडवेज विभाग जो है इसके लिए राज्य सरकार को प्रस्ताव भेज चुका है, लेकिन इसको अभी तक मंजूरी नहीं मिली है। मंजूरी क्यों नहीं मिली है इसका कारण बताया है रोडवेज विभाग की खस्ता जो है अर्थव्यवस्था को बताया गया है कि अभी तक अर्थव्यवस्था प्रशासन के पास इतना पैसा नहीं है कि वो एग्जाम करा सके और ये सारी चीजें हो सके, तो इसीलिए जो है भर्ती अगर कराएंगे तो रोडवे पर अतिरिक्त भार पड़ेगा, तो ऐसा एक कारण बताया जा रहा है। अब हम देखते हैं, अब क्योंकि चुनावी मौसम है, एक लाख भर्तियों की घोषणा हो चुकी है, तो हमें पूरी उम्मीद है कि रोडवेज के अंदर भी भर्ती आएगी। ठीक है, तो कौन कौन से पदों पर भर्ती आ सकती है वो देख लेते हैं। कंडक्टर के देखें रोडवेज के अंदर आठ हजार आठ सौ तिरानवे पद जो हैं वो उस वो स्वीकृत हैं, इनमें से दो हजार छह सौ बयासी पद जो है रिक्त हैं, यानी कि खाली हैं। तो कंडक्टर की कितने पोस्ट पर भर्ती आ सकती है? दो हजार छह सौ बयासी। आर्टिजन ग्रेड तृतीय के सोलह सौ चौबीस पद स्वीकृत हैं, रिक्त कितने हैं? आठ सौ नवासी, तो इन पदों पर नियुक्ति आ सकती है। आर्टिजन ग्रेड द्वितीय के पंद्रह सौ नब्बे पद जो हैं वो है स्वीकृत हैं, एक हजार उनतीस पद जिसमें से रिक्त हैं, तो रिक्त पदों पर भर्ती आएगी। कनिष्ठ अभियंता ए यानी कि जूनियर इंजीनियर ए के चौवन पद स्वीकृत हैं, उनचास पद खाली हैं, ठीक है, तो इन पर भर्ती आएगी उनचास पद पर। कनिष्ठ अभियंता बी यानी कि जूनियर इंजीनियर बी के दो सौ सात पद स्वीकृत हैं, जिनमें से एक सौ इकतीस पद जो है वो रिक्त है यानी कि खाली हैं। उसके बाद अगर हम बात करें सहायक अभियंता निर्माण यानी कि असिस्टेंट इंजीनियर कंस्ट्रक्शन के पांच पद स्वीकृत हैं, जिसमें से चार पद जो है वो खाली हैं। कनिष्ठ अभियंता निर्माण के छह स्वीकृत पदों में से चार पद खाली हैं। कनिष्ठ विधि अधिकारी, जिसके बारे में हमारे किसी लर्नर ने पूछा था, जूनियर लीगल ऑफिसर के देखिए पैंतालीस पद स्वीकृत हैं, ठीक है, और खाली पद है छत्तीस। तो रोडवेज में अगर जेएलओ की भर्ती आती है तो छत्तीस पदों के ऊपर, छत्तीस पोस्ट के ऊपर आएगी। स्टेनोग्राफर के उन्नीस पद स्वीकृत हैं और उसमें से अठारह पद खाली हैं स्टेनोग्राफर के। कनिष्ठ लेखाकार यानी कि जूनियर अकाउंटेंट के दो सौ तीस पद स्वीकृत हैं और इनमें से दो सौ पद रिक्त हैं, ठीक है। तो इन पदों के ऊपर जो है भर्ती कभी भी आ सकती है, जैसे ही आएगी मैं आपको जरूर बताऊंगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, इसी उद्देश्य के साथ आपको सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।